सो दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे आपकी बजीस फिमेल मटकी में क्यों नहीं जा रही है अखिर क्या कारण इनके ब्रीडिंग नहीं करने का अब जाएगी आपकी बजीस फिमेल भी मटकी के अंदर आपके आपर भी होगी ब्रीडिंग आपकी बजीस फिमेल भी अब देगी अंडे, बहुत जल्दी जाएगी मटकी के अंदर, तो देखें ये पूरा वीडियो, बर्द कना सपएगी मटकी के अंडे, असल्दी मलतकी के अंडे का यह बbaby करते हैं। क्या न की मतकी मैं कि अब रस जाते हैं, स्थाक। ज़ेछन वूरे काई ये बिनकोतो राइगी वेल, बद्देखें सिस्टाइब, क्या बैइक रशेछना के इनला का ये पूरा। आज चुके हैं हमारे बर्ड्स वाले रूम में यहाँ पर हमने बर्ड्स को रखकर रखा है और आज हम आपको बहुत जादा डीटेल वाली जानकारी देने वाले हैं कि आपकी फीमेल जो है या फिर आपने जिस बजीस फीमेल को पाल रखा है वो मटकी के अंदर क्यों नहीं जाती है तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को और मैं आपको बताता हूँ एक हमारे भाई का कमेंट आया था मैं इस पर ही पूरा वीडियो बनाने वाला हूँ उन्हेंने का था कि भाई मैंने मटकी लगा दी है लेकिन बर्ड उसमें नहीं जा रहे हैं चार महीने हो गए हैं लेकिन उधर नहीं जाते तो देखिए ये जो है चार महीने हो गए है आपने मटकी लगा दी है ये मुझे नहीं पता कि क्या कंडिशन पर अभी ये भाई का जो है बढ़ी बर्ड्स हैं पर मैं इतना जानता हूं दोस्तों कि मटकी के अंदर ना जाने के कारण क्या क्या होते हैं तो आज मुखे तीन कारण पर मैं आपको बात करने वाला हूं तो लाइन से वन टू थी पॉइंट आप जो है नोट कर लीजेगा और इसके अलावा भी कई सारे कारण होते हैं जो मैं आपको आगे चर्चा करके वीडियो में बता देता हूं चलिए फड़ा फट से पहले तीसरे दिन आपने उने मटकी दे दी यह बाट जो है मेरी दूसरे नंबर पर करने की है पर मैं पर पहले नंबर पर कर लेता हूं दूसरे नंबर पर मैं इस और इंडिन्डिकैशन के वारे मैं आपको बता दूँगा मतलब क्या होता है जब भी हम बर्ड पालते हैं में देख लेते हैं तो ऐसा कभी नहीं करना है कभी भी आपको बड़ लाना है तो उसे प्रॉप पर जो है एक पेर लेकर आना है पहले तो मतलब मेल और फीमेल का और उनकी एज एकड़म होनी चाहिए जो मैं अभी दूसरे नंबर पर बात करूंगा और उसके बाद आपको करना है तो उस मत्की को अपने घर के रूप में अपने अंडे बच्चों के रूप में वहाँ पर उसको घर बनाने के रूप में एकसेप्ट करेंगे और अगर आपने दूसरे तीसरे दिन लटका दी तो वह कभी उसके अंदर नहीं जाएंगे पहला पॉइंट हो गया दोस अबावी के दोस्तों कि वह लड़ेंगी मत्की में जाने के लिए या फिर वह जाएंगी नहीं होगा तो पीमेल पीमेल आपस में फाइट भी कर सकती हो मत्की में तो विलकुल नहीं जाएंगी तीसरी बात यह हो जाती दोस्तों कि कभी-कभी हम लोग जो जो पेर लेकर आत या फिर बच्चा है आप अगर जो नए दोस्तवाई होते हैं वो 40-50 दिन के बच्चे को भी बड़ा बजी समझने की गलती कर सकते हैं और यहीं पर दिक्कत आती है कि आपको जो भी बर्ड बेशते हैं मार्केट वाले बेशते हैं या किसी के फॉर्म से आप लेकर आते हैं त वो उस काम को कैसे कर सकते हैं तो वो मटकी के अंदर इंट्रेस्ट लेंगे ही नहीं पहली चीज तो यह होगा दोस्तों हमारा दूसरा कारेंट और तीसरे कारेंट में आपको बटा देता हूं दोसमें जो सबसे ज़ादा लोगों को दिक्कत आती है या फिर जो प्राब्लम भी नहीं होगी जो age gap की सबसे बड़ी problem होती है आप एक pair लाते हैं उसमें age gap इतना जादा होता है कि female मान लीजिए बहुत जादा age की है या बहुत कम age की है दो महीने की female ले आए आप और एक साल का male ले आए या एक साल की female ले आए दो महीने का male ले आए तो उनका pair तो बनना ह नहीं है और जब तक पेर नहीं वनेगा तब तक बर्ड मटकी में नहीं जाएंगे अंडे नहीं देंगे यह सबसे बड़ा कारण है दोस्तों इसको बहुत जादा गौर से समझिएगा और आपको यहीं पर ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है मतलब एज गैप का इड अंतर लगा सकते हैं बहुत आसानी से मैंने समझाने की दोस्तों कोशिश करिए अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो आप कमेंट कर दीजेगा तो हमारे बहुत सारे दोस्त भाई जो यूटूब चैनल पर जुड़े हुए हैं वह आपको वहीं पर कमेंट में बता अंडे भी देगी और साथी साथ अपने बच्चों को भी बहुत अच्छे से पालेगी दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको समझ में आया होगा इसके अलाबा भी बहुत सारे कारान होते हैं दोस्तों आप अपने बर्ड को कभी भी डरा हुआ महसूस म होने दीजिएगा जहां पर भी आपने रखिएगा ऐसी सेफ जगह पर रखें कि बर्ड एकदम सेफ फील करें धीर धीर उनका विश्वास जीते हैं उसके बाद मटकी लगा है उसके बाद बीडिंग करा है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आईगी दोस्तों उम्मीद करता अधर वडियो अच्छा लगाओ कर अच्छा लगाओ मेरी महनत पसंद आई है दोस्तों इस वीडियो के लाइक जरू करिएगा अच्छा सा जरू कर एक कमेंड करहेगा मुझे इंतिजार चैनल पर पहली पार आए तो सब्सक्राइब जरू करिएगा मिलते हैं फिसी अगले informative वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक्यू गाइज